रादे रादे वेलकम टू माई चैनल देखे फ्रेंड्स आज मैं आपको जीरो नंबर लड्डू को पालची के लिए ये ब्यूटिफुल ड्रेस बनाना बताऊंगी जिसको बनाना बहुत ही आसान है देखे फ्रेंड्स यहां पर मैंने चोली और दो राउंड मैंने घेरे के देकर कम्प्लीट कर लिए हैं अब देखे मैं लास्ट में आ रही हूं थर्ड चैन में जाकर यहां से मैं यह ग्रीन कलर एड़ करूंगी अब यहां से एक क्रोशिया करने के बाद नेक्स्ट होल में जाएंगे और यहां पर सिंगल क्रोशिया करेंगे नेक्स्ट में भी सिंगल क्रोशिया इस तरह से हर एक होल में सिंगल क्रोशिया करते हुए इस रोग को कम्प्लीट कर लेते हैं सिंगल क्रोशिया करते हुए हमने इस रोग को कम्प्लीट कर लिया है और यहां पर फर्स्ट वाली चैन के अंदर जाकर slip stitch करेंगे अब यहाँ पर एक, दो, तीन तीन chain हमारी double crochet की हाइट की हो गई अब बीज में एक, दो दो chain extra लेंगे और फिर से यहीं पर मैं double crochet करूंगी इस तरह से देखे V की shape में बन गया अब फिर से loop लेंगे एक, दो दो chain skip करेंगे और थर्ड chain में जाकर double crochet बनाया फिर एक, दो, दो chain बीच में ली और फिर से यहीं पर double crochet बनाया यह इस तरह से V shape में बनता चला जाएगा देखें फिर से यहाँ पर loop लिया एक, दो, दो chain skip की और थर्ड chain में जाकर double crochet किया फिर एक, दो दो चैन बनाई और यहीं पर एक बार और डबल ग्रोसिया किया देखे इस तरह से पूरी रोखो बना कर complete कर लीजी अपने वर्क के एंड में आ गई हैं और यहां से थर्ड चैन में जा कर मैं यहां से slip stitch कर दूँगी इस तरह से अब देखे जो हमने यहां पर चैन बनाई है वी शेप में उसमें अपना वर्क करेंगे यहां से मैं इस तरह से लूप लेंगे और यहां से white color attach कर लूँगी अब यहां पर एक दो और यह तीन तीन चैन करने के बाद इसी के अंदर मैं दो डबल क्रोसिया हो गए तीन चार पांच और यह छे इस वी से में जहां पर हमने यह दो चैन बनाई थी वहां पर छे बाद डबल क्रोसिया किया फिर यहां पर बीच में हम सिंगल क्रोसिय के साथ जोइंट करेंगे और फिर नेक्स्ट वी में आएंगे देखे इस तरह से नेक्स्ट वी में आएंगे यहाँ पर फिर से मैं छे बार डबल करोशिया करूंगी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे छे बार डबल करोशिया करने के बाद इसको यहाँ पर लाकर सिंगल करोशिया के साथ जोइट करेंगी इस तरह से, यह हमारा इस तरह से डिजाइन बनता चल जाएगा और इसी तरह से शुरू को कम्पलीट कर लेते हैं फ्रेंट्स हमारी एड्रेस बनकर रेडी हो गई है और देखने में एक कुछ है, इस तरह से लग रही है यह मैंने जीरो नमबर लड्डू को पाल जी के लिए बनाई है आप इसको छोटे बड़े साइज में असानी से बना सकते हो थैंक्यू फूर वाचिंग